नमस्कार, मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित श्री रामचरित मानस के पंचम सोपान सुंदरकांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब हनुमान जी को बंदी बनाकर जो दरबार तक ले आए हैं, अब दरबार में क्या हो रहा है हम देखेंगे। कह लंकेस कवन तैं कीसा, केहि के बल गो गाले ही बन खीसा। की दौ श्रवण सुनेह नहीं मोही, देखऊँ अति असंक सट तोही। मारे निसिचर केहि अपराधा, कह सट तोहि न प्राण कई बाधा। सुन रावण ब्रह्मांड निकाया, पाई जास बल बिरचति माया। जाके बल बिरंचि हरि ईसा, पालत सृजत हरत दस सीसा। जा बल सीस धरत सहसानन, अंडकोस समेत गिरि कानन। दरई जो विविध देह सुरत्राता, तुम्हें से सटन्ह सिकावन दाता। हर कोदंड cutn जेहि भंजा, तेहि समेत नृप दल मद गंजा। कर दूषन त्रिसिरा अरु बाली, बदे सकल अतुलित बलशाली। जाके बलम लवलेस ते जितेहु चराचर जारी। तास दूत मैं जाकर हरि आने हो प्रिय नारी। <clears throat> देखिए अब हनुमान जी से, हनुमान जी और रावण जी के बीच में जो संवाद, कह लंकेश कवन तैं कीसा, केहि के बल गाले बन खीसा। की दौ श्रवण सुने ही नहीं मोही, देखव अति असंक सट तोही। देखिए लंकापति रावण ने क्या कहा, रे वानर तू कौन है, किसके बल पर तूने वन को उजाड़ कर नष्ट कर डाला। क्या तूने कभी मुझे, मतलब मेरा नाम और यश सुन, कानून से नहीं सुना? रे शट, मैं तुझे अत्यंत निशंक देख रहा हूँ। देखिए, क्योंकि रावण ने भी ये पहचान लिया है कि लेकिन रावण के सामने बैठने के लिए सभी लोग, इवन देवता और दस, दिक्पाल, अष्ट दिक्पाल भी उनके सामने डर डर के खड़े रहते हैं, तो ये बहुत निडर होके बैठे हैं। तो लग रहा है कि अरे यार तूने कभी मेरा नाम और ये सुना नहीं, क्योंकि शायद नाम ना सुनने की वजह से हो गए होंगे, लेकिन अब आपको देखने से लग रहा है कि बिल्कुल निडर, मतलब ऐसे हैं। देखव अति असंक सट तो मतलब बिल्कुल निश्चंक, मतलब बिना डर से खड़े हैं, क्या बात है। मारे निसिचर के ही अपराधा, कहूँ सट तो ही न प्राण कई बाधा। सुनो रावण ब्रह्मांड निकाया, पाई जास बल बिरचति माया। तूने किस अपराध से राक्षसों को मारा है? अरे क्यों मारा है, क्या बात है? मो-, रे मूर्ख बता, क्या मुझे प्राण जाने का भय नहीं है? क्योंकि यदि राक्षसों को मारे तो आपको मृत्युदंड मिल जाता है। हनुमान जी ने कहा, हे रावण सुन, जिनका बल पाकर माया संपूर्ण ब्रह्मांडों के समूहों की रचना करती है, जाके बल बिरंच हरि ईसा, पालत सृजत हरत दस सीसा। जा बल शीस धरत सहसानन, अंडकोश समेत गिरि कानन। देखिए हनुमान जी का उत्तर इतना तुलसीदास जी के शब्दों में, जिनके बल से हे दशशीश, हे दशानन, ब्रह्मा विष्णु महेश सृष्टि स्थिति लय कारक, मतलब सृष्टि का सृजन पालन और संहार करते हैं, सृष्टि स्थिति लय कारक, जिनके बल से सहस्रमुख मतलब आदिशेष वाले शेष जी पर्वत और वन सहित समस्त ब्रह्मांडों को सिर पर धारण करते हैं। और आगे देखिए, दरई जो विविध देह सुरत्राता, तुम्हें से सटन सिखावन दाता। हर कोदंड कठिन जेहि बंझा, तेहि समेत नृप दल मद गंजा। जो देवताओं की रक्षा के लिए नाना प्रकार के मतलब अनेक प्रकार के देह धारण करते हैं, और जो तुम्हारे जैसे मूर्खों को शिक्षा देने वाले हैं, मतलब आपको सजा देने वाले हैं, जिन्होंने शिवजी के अत्यंत कठोर धनुष को तोड़ डाला और उसी के साथ आप जैसे राजाओं के समूह का गर्व चूर्ण कर दिया है। खर दूषण त्रिशिरा अरु भाली, बदे सकल अतुलित बलशाली। देखो आपके इतने मित्र हैं जिन्होंने कर, दूषण, त्रिशिरा और बाली को मार डाला है, जो सब के सब अतुलनीय बलवान थे। क्योंकि ऐसे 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 लोगों का, ऐरे गहरे लोगों को किसने मारा नहीं, किसको? खर, दूषण, त्रिशिरा और बाली, ऐसे अतुलित मतलब अतुलनीय बलवानों को मारा था। जाके बल लवलेस ते जितेहु चराचर जारी, तास दूत मैं जाकर हरि आने हो प्रिय नारी। देखिए, जिनके लेश मात्र बल से तुमने समस्त चराचर जगत को जीत लिया और जिनकी प्रिय पत्नी को तुम चोरी से हर लाए हो, मैं उन्हीं का दूत हूँ। और आगे देखिए, इसी पद का संक्षेप में और एक बार मैं अर्थ समझाना चाहता हूँ। लंकेश्वर दशानन रावण ने कहा, रे बंदर, हे वानर, तू कौन है? किसके बल के भरोसे तूने वन को उजाड़ कर नष्ट कर डाला? क्योंकि पूरा ऐसा तैसा कर लिया कि संपूर्ण नष्ट कर दिया। क्या तूने कभी मेरा नाम और यश कानों से नहीं सुना है? सुने तो आप इस प्रकार नहीं करते हैं। रे शट, तुझे अत्यंत निर्भय देख रहा हूँ, क्योंकि अभी तक सबके सब डर डर के खड़े रहते हैं, लेकिन तुम मेरे सामने भी ऐसे निडर होके बैठे, मतलब अत्यंत निर्भय देख रहा हूँ। क्या बात है? किस अपराध से तूने राक्षसों की हत्या की? रे मूर्ख, बता, क्या तुझे प्राण जाने का भय नहीं है? हनुमान जी देखिए, अब इसका उत्तर हनुमान जी कैसे दे रहे हैं। हे रावण सुन, देखिए उन्होंने ऐसे रिक्वेस्ट नहीं किया, हे रावण सुन, जिनके बल को पाकर माया संपूर्ण ब्रह्मांडों के समूहों की सृष्टि करती है। और आगे देखिए, हे दशानन, जिनके बल से ब्रह्मा विष्णु महेश मतलब सृष्टि स्थिति लय करते हैं, जिनके बल से सहस्र मुख वाले शेष जी पर्वतों और वनों के साथ समस्त ब्रह्मांड को अपने मस्तक पर धारण करते हैं, जो देवताओं की रक्षा के लिए तरह तरह के शरीर धारण करते हैं, अनेक अवतार धारण करते हैं, और जो तुम्हारे जैसे शटों को, मूर्खों को शिक्षा देने वाले हैं, सजा देने वाले हैं, और जिन्होंने शिवजी के कठिन से कठिन शिव धनुष को तोड़ डाला और तुम्हारे साथ राजाओं के समूह का अभिमान नष्ट कर दिया। और ऐसा नहीं, जिन्होंने आपके अतुलनीय बलवान शत्रु मतलब बलवान लोग खर, दूषण, त्रिशिरा और बाली जैसे अत्यंत बेजोड़ अतुलनीय बलवानों को मार डाला, जिनके बल के लेश मात्र से तुमने समस्त जड़ चेतन जगत को जीत लिया, और जिनकी प्रिय पत्नी को तुम चोरी से ऐसे लेकर आए हैं, उनके ना रहते वक्त आप चुपके चोरी चोरी करके ले आए हैं, लेकिन मैं वही सृष्टि स्थिति लय कारक जो श्री रामचंद्र जी का मैं दूत हूँ, ये कहकर और हनुमान जी ने ये कह दिया है कि देखो अब हनुमान जी और इसके रावण के बीच में इस संवाद से तुलसीदास हनुमान जी की जो बुद्धि और शक्ति, क्योंकि एक तो शक्ति तो हम देख चुके हैं और उनकी बल बुद्धि विद्या देह मोहि अरह कलेश विकार जो हनुमान चालीसा में हम पढ़ते हैं, लेकिन इस प्रकार तुलसीदास ने हनुमान जी के जो निडर पूर्वक व्यवहार का अत्यंत बढ़िया सफल चित्रण किया है, कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद।